तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको कल की वीडियो में बताया कि भारत के DRDO ने ओडिशा में एक subsonic cruise missile nirbhay missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। अब दोस्तों, इससे रिलेटेड मैंने ज़्यादा जानकारी आपको इस वीडियो में नहीं दी थी, because समय मेरे पास उस समय नहीं था। तो कई लोग पूछ रहे थे कि इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाइए, तो इसी को लेकर मैंने ये डिटेल वीडियो बनाई है। काफ़ी डिटेल में बताऊंगा, लेकिन फिर भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होने दूंगा। और साथ ही आपको ये आंसर भी मिल जाएगा कि ये कितने बार फेल हुई। तो DRDO एक ही तरह की मिसाइलों का परीक्षण करता है तो वो भला क्यों करता है, क्यों हर बार ऐसी ही मिसाइलों का परीक्षण कर रहा है जिन मिसाइलों का परीक्षण हम पहले कर चुके हैं। तो वीडियो के साथ एकदम अंत तक बने रहिए, किसी भी जानकारी को छोड़िएगा मत, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं निर्भय मिसाइल के फेलियर्स के बारे में। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि कल का टेस्ट अगर मिला लिया जाए तो कुल इसके आठ टेस्ट हो चुके हैं, जिसमें से चार टेस्ट फेल हो चुके हैं। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, चार टेस्ट पहले DRDO द्वारा फेल हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों, इसका मतलब ये नहीं कि ये बहुत ही बुरी तरह से फेल हुए थे, लाइक आपने मिसाइल को लॉन्च किया और वो मिसाइल उल्टा आप ही के ऊपर आकर गिर गई, या फिर वो लॉन्चिंग पैड के पास ही फट गई, ऐसा नहीं है। लेकिन मिसाइलों के लिए कई सारे पैरामीटर सेट होते हैं जिनके ऊपर अगर वो परफेक्ट नहीं उतरती तो उसे फेलियर ही माना जाएगा। मान लीजिए आपका सब कुछ सही रहा, लेकिन इसके गाइडेंस में कोई प्रॉब्लम आ गई, तो ऑब्वियसली आप इसे फेलियर मानेंगे। इसी के साथ साथ इसकी स्पीड को ले लीजिए, जैसे कि इसकी स्पीड बताई जाती है 0.7 से लेकर 0.9 मैक तक, लेकिन हम इसकी स्पीड प्रॉपर चेस नहीं कर पाए और वो 0.5 या 0.6 मैक तक ही रही, तो भी हम इसे फेलियर मानेंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों, इस तरह की मिसाइलों में जो इंजन वगैरह इस्तेमाल किए जाते हैं वो पहले हम लोग बाहर से मंगवाते थे, लेकिन इसके बाद भारत ने इंडिजीनियसली कई सारे इंजन्स को डेवलप किया है। इन इंजन्स के डेवलप हो जाने के बाद इन्हें इन मिसाइलों के अंदर इंटीग्रेट करके और फिर टेस्ट किए गए, तो इसलिए भी दोबारा तिबारा या चार बार टेस्ट करने की ज़रूरत पड़ती है। इसी के साथ साथ मैंने आपको कुछ दो तीन दिनों पहले वीडियो बनाकर बताया था कि पहले हम लोग मिसाइलों में डलने वाला फ्यूल बाहर से मंगवाते थे, इंपोर्ट करते थे, लेकिन अभी हमारे भारतीय वैज्ञानिकों ने ये सेकेंड लॉकडाउन के दौरान भारत में ही मिसाइल का फ्यूल बनाना सीख लिया है, इसकी टेक्नोलॉजी डेवलप कर ली है, जिससे मिसाइलों की रेंज और स्पीड दोनों बढ़ जाएगी। तो ऑब्वियसली अब नए फ्यूल के साथ भी हमें कोई ना कोई मिसाइल टेस्ट करनी पड़ेगी। बस यही कारण होते हैं कि मिसाइलों को बार बार टेस्ट किया जाता है। दूसरी बात, इनके अंदर फीचर्स बढ़ाए भी जाते हैं, इनकी रेंज, रफ्तार, कई सारी चीज़ों को बढ़ाया जाता है, तो इसलिए बार बार टेस्ट करना पड़ता है एक ही मिसाइल का। तो ये मिसाइलें चार बार फेल ज़रूर हुई है, लेकिन बहुत बड़े पैमाने पर नहीं हुई है, छोटे मोटे पैरामीटर्स को इसने मैच नहीं किया। अब मैं आपको दोस्तों इसकी बेसिक प्रोसेस बता देता हूँ। जब हम इसे लॉन्च करते हैं, दरअसल इस मिसाइल के अंदर दो इंजन्स लगे होते हैं। लॉन्चिंग के दौरान solid rocket booster एक्टिवेट होता है, जो कि इसे लॉन्च करने में मदद करता है। कुछ दूर जाकर इसका सेकंड इंजन ऑन हो जाता है, जो कि turbo fan engine होता है। उसके बाद ये हवा में फ्लाई करके अपने टारगेट की ओर आगे बढ़ती है। इस मिसाइल के अंदर टेयरिंग और हगिंग की कैपेबिलिटी होती है और यही कैपेबिलिटी किसी मिसाइल को दुश्मन के रडार सिस्टम से बचाती है, जो कि बहुत अच्छी बात है, यानी ये दुश्मन के रडार सिस्टम को चकमा दे सकती है। दोस्तों, इस मिसाइल के अंदर एक ये खासियत है कि ये अपने टारगेट के पास जब पहुंच जाती है, उसके बाद ये अपने टारगेट के चारों ओर मंडराना शुरू कर देती है और मंडराते वक्त इसकी स्पीड 0.7 मैक से लेकर 0.9 मैक तक होती है। उसके बाद ये अपने टारगेट को परफेक्टली टाइमिंग के साथ हिट करती है।
मिसाइल की एक और खासियत यह है कि ये मल्टीपल पेलोड ले जाने के लिए पूरी तरह से सक्षम है। मैं आपको बता दूं कि इसमें जो कन्वेंशनली नॉन न्यूक्लियर वॉरहेड होता है वो तो ले ही जा सकती है, इसी के साथ साथ ये न्यूक्लियर वॉरहेड ले जाने में भी सक्षम है। मिसाइल की कुल रेंज बताई जाती है 1000 किलोमीटर से 1500 किलोमीटर के बीच में। वैसे दोस्तों कई लोगों का ये मानना है कि इसकी रेंज 2000 किलोमीटर से ज़्यादा है। ये मिसाइल इतनी अच्छी है कि इसे आप कहीं से भी लॉन्च कर सकते हैं, यानी ज़मीन से तो लॉन्च कर ही सकते हैं, साथ ही साथ इसे एयर से भी आप लॉन्च कर सकते हैं किसी फाइटर जेट के थ्रू। इतना ही नहीं, इसे आप किसी भी नेवल शिप से भी लॉन्च कर सकते हैं, अंडर वाटर भी लॉन्च की जा सकती है, यानी आप इसे किसी भी सबमरीन वगैरह से भी लॉन्च कर सकते हैं। यानी आप समझ गए होंगे ये मिसाइल बहुत खास है, ये बिल्कुल भी छोटी मोटी चिड़िया नहीं है। अब इसके आगे के फीचर सुनिए। दोस्तों अगर इसके गाइडेड कंट्रोल और नेविगेशन की बात करें तो ये भारत में बने रिंग लेजर गायरोस्कोप से पूरी तरह से लैस है। इसी के साथ साथ M E M S based initial navigation system से भी ये लेस है और जीपीएस सिस्टम तो इसमें है ही। दोस्तों इसमें जो सबसे बड़ी खूबी है वो ये है कि ये लो एल्टीट्यूड और हाई एल्टीट्यूड दोनों के ऊपर फ्लाई कर सकती है। बताया ये जाता है कि ये लो एल्टीट्यूड के लिए 100 मीटर से लेकर 500 मीटर तक फ्लाई कर सकती है। इसी के साथ साथ हाई एल्टीट्यूड की अगर बात करें तो वो है 4 किलोमीटर का रेंज, यानी 4 किलोमीटर ऊंचाई पर जाकर ये फ्लाई कर सकती है। यानी ये पाकिस्तान वाली साइड तो काम की है ही, साथ ही साथ जो चीन की तरफ बड़े-बड़े पहाड़ वगैरह हैं वहां पर भी ये मिसाइल पूरी तरह से काम करने में सक्षम है। मैं आपको बता दूं कुछ लोग इसे बाबर मिसाइल से कंपेयर करते हैं जो कि पाकिस्तान की मिसाइल है, वो भी कुछ इसी तरह की है, लेकिन उसको लेकर मैं एक वीडियो जल्दी ही आपको बना कर दूंगा जिसमें आपको मैं बता दूंगा और साबित कर दूंगा कि पाकिस्तान की ये जो बाबर मिसाइल है एकदम बेकार है और चोरी की टेक्नोलॉजी वाली है, क्योंकि ये बात पाकिस्तान के खुद प्रधानमंत्री ने कही है। वो सारी चीज़ें मैं आपको एविडेंस के साथ बताऊंगा। बाकी दोस्तों इस वीडियो को लेकर आपका क्या मानना है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।